अंतरिक्ष के क्षेत्र में भारतीय और भारतीय मूल के लोगों का खासा योगदान रहा है। वो काफ़ी ज़्यादा योगदान देते भी आ रहे हैं और काफ़ी संख्या में वो सक्रिय भी हैं। पिछले कुछ समय से भारतीय वैज्ञानिकों का खगोलीय और अंतरिक्ष Research में योगदान और दखल दोनों ही बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। हाल ही में इसकी एक और मिसाल भी देखी गई, जब अंतर्राष्ट्रीय वैज्ञानिकों की टीम की अगुवाई भारत के अहमदाबाद के फिजिकल Research लेबोरेटरी के प्रोफेसर अभिजीत चक्रवर्ती ने की, जिसने एक नया गर्म गुरुग्रह श्रेणी का अनोखा ब्रह्मग्रह खोजा है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान इसरो ने बताया है कि ये खोज अन्य ब्रह्मग्रहों की खोज से अलग है, क्योंकि ग्रह का आकार सामान्य से बहुत बड़ा है और और तारों का आकार सामान्यतः भूरे बोनों से भी छोटा है। ये अब तक का खोजा गया सबसे घना ब्रह्मग्रह माना जा रहा है। इसकी विस्तृत जानकारी journal astronomy and astrophysics letters में प्रकाशित हुई है। ये भारत से और पीआरएल के वैज्ञानिकों का खोजा गया तीसरा ब्रह्मग्रह है। शोधकर्ताओं में भारतीय वैज्ञानिकों के अलावा जर्मनी, स्विट्जरलैंड और अमेरिका के वैज्ञानिक शामिल थे। शोधकर्ताओं ने अध्ययन के लिए भारत के पीआरएल द्वारा उन्नत रेडियल वेलोसिटी अभूसिकाई Research स्पेक्ट्रोग्राफ उपकरण का उपयोग किया है, जो कि माउंट आबू स्थित गुरु शिखर वेधशाला में स्थापित है, जिसके जरिए उन्होंने ग्रह के भार का सटीक मापन किया है, जिससे उनका घनत्व 14 ग्राम प्रति घन सेमी पाया गया है। ये नया खोजा गया ग्रह T O one four six zero three या फिर एच डी दो चार पाँच एक तीन चार जीरो तारों का चक्कर लगा रहा है। नासा के टेस ने इस तारे को एक अज्ञात प्रकृति के पिंड से भी बड़े साथी के रूप में घोषित किया है। अब इस अज्ञात पिंड के ग्रह के रूप में पहचान हो गई है, जिसे टी ओ आई चार छः जीरो तीन B H D two four five one three four B नाम दिया गया है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्था यानी कि इसरो ने अपनी प्रेस रिलीज में ये भी कहा है कि ये खोज दूसरे ग्रहों की खोज से बहुत अलग है, क्योंकि ये तंत्र का एक ट्रांजिशन मास रेंज वाले विशाल ग्रहों और हल्के भार वाले भूरे बोने तारों की श्रेणी में आता है। इन ग्रहों का भार गुरु ग्रह के भार से करीब 11 से 14 गुना ज्यादा है। अभी 5 से भी कम ब्रह्मग्रह इस भार की श्रेणी में आ सकते हैं। दुनिया के वैज्ञानिकों ने अब तक सौरमंडल के बाद 5000 नए ग्रहों की खोज की है, जो वायुमंडल और अन्य गुणों के लिहाज से बहुत अलग हैं। नया खोजा गया T O I four six zero three B ग्रह अब तक के सबसे भारी ब्रह्मग्रहों में से एक माना जा रहा है। इस तरीके के ग्रह अपने तारे के बहुत ही पास से चक्कर लगाते हैं। ये दूरी सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी के 10वें हिस्से से भी कम होती है। इसरो का ये भी कहना है कि इस तरह के तंत्र विशालकाय ब्रह्मग्रह का के निर्माण, विकास प्रक्रिया और भटकाव आदि के बारे में बहुत महत्वपूर्ण जानकारी देती हैं। लेकिन इन ग्रहों की खास बात यही होती है कि इनके आवासीय होने की संभावना नहीं के बराबर होती है। इनका तापमान बहुत अधिक होता है और आकार बड़ा होने के कारण ही इन्हें गर्म गुरु भी कहा जाता है।